तो भाई रेगुलाट एक्साइज करोगा खुदी मज़ान लगेगा आपको मैं कह रहा हूं कि खुदी आप जैसे आप उठोगे न सुखर के टाइम के साम के टाइम जब आपको टाइम मिलता है वर्काउट करो ठोड़ो हैलो गाइस वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल त तो भाई आज मैं आपको एप्स वर्काउट की सारी वीडियो बताने वाद हूं तो इससे पहले हम करिंगा अपना वर्काउट जैसे कि आज में को पांच किलो में करने के बाद उसके एक्साइज करेंगे सारी एक्स वर्काउट की तो इस चैनल पर बने रहना अगर आप न अगर दोड मानने वाले बंदे को तुम कहीं में खड़ा कर दो बीच बीड में कहीं भी करता है यह फिर मतला कुछ ना कुछ गेम जरूर करता है तो यह फायदा होता आपका रनिंग करने का मलब फिट रहने का ठीक है उन्हें तो हो जाओ धोंदन लेकोई फायदा थोड़ कोई भी हो सबका होगा वेट रूल भाई पर करना भाई अधा एक दम नोवर बता हूंगो कोई भी रहते है बस आप करना अगर मैं 10 शेकंड कर रहा हूं 15 से कर रहा हूं तो आप करना आठ सेकंड तर सेकंड पर करने कोशिच करना धीर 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 पर छोड़ना मत वर्काओ तो को है सप्ढका का वाल का ऐसा लगिस अब कर रहा है वोरम दो करेंगे दो किल्मेटर गोर उसके बाल अब करेंगे सेलें सकरदेवेसे हैं तो मॉर्काओ हैं ने चल् Euh कि यह यह लोग्या है भाइफ लूए लुग जीए गड़के पीजह कि अद्ध कर दो अधर कि आइज जब आज़ाइगा यां लुट इस अब हम करते हैं वर्कॉटे वारे में बात तो मैंने अपनी वोगर में अपनी कर लिया थोड़ा साज पूरा होनी पाया क्योंकि थोड़ी घ्राउंड के साथ सफाई करिए यह तो बाइब सब्सक्राइब कर दो हैं तो जैसे कि मुनक्ख्य हो गई अजीर हो गई बदाव हो गई काज वह गई सदाजीर केसर मनलब देश चीज़े ही खाता हूं तो मैं एक दिन में सिर्फ 4 केले सुबह चार केले सामत हूं टूद की बात करें दूद बाई एक दिन में जाधा तो ना मिलता ना क्योंकि सहरूं बहुत महंगा हो वह गाई भेस तो दूद भाई वह आदी किलो या पॉल किलो बस टिक है इतना दूद ले दाओ रोटी की बात करें तो रोटी पूर दिन के अंदर जाधा जाधा साथ पर वहां जो मिलता हो पातों तो अब रगाऊट की बात ऐसी है जैसे आप अगर अधर अचाते हो नहीं-गन्र नहीं अधा तो आप स्टार्ट कर दो अपने थोड़ए ख्शोड़ा दर निंग करो आराम-धां से जैसे कि आपने श्टार्टिंग करी एक किलो मेंटर अराम- कुछ भी कर सकते हो जैसे कि आपके पुस अबन जाए तो इस तरीके से मार सकते हो कि कोई भी चीज़ उसे रेगोलर करना पड़ता तब आपकी प्रैक्टिस अचीश होती है एकदम तो कोई खलीपा ना बनता आराम नाम से करोगे तब ही आपके अब मैं दिखा भी देता हूँ है तो भाई एपस वरकाउट की सबसे मैं एक्षाइज तो भाई प्लेंग की होती है मैंने इससे पहले भी एक्षाइज आपको बता रहे हैं प्लेंग प्लेंग की बाई आद डालो उससे क्या है आपका स्ट्रेंद पावर पूर एक्षाइज तनी तकड़ी हो जाएगी बहुत जवर्जस्त ठीक है और आपके स्टैमना इतना डवलब होगा पहुत जाता बढ़ जागा स्टैमना दीर दीरे एक दम नी बढ़ेगा तीरे बढ़ेगा सांस तो भाई हर किसी का बूलता ऐसा नहीं है जागा तो यह अब था हम नेकाल थे अपने प्लैंक तरीके तरीके सा करना थे तो क्रोग थो क्रेंटफ नेकाल तो टीषेट क्रेंगों है तो यह हैं तो यह प्लेंग वाहितना जवर जस्ता अगर आप करूगे ने तो डूब बतार दो ठीक है बस आप गड़ना जरूर को कैसे आ रहे हैं बढ़ी आ रहे हैं? इस तरीके से ब्लाए करें तो साइब आधा दोगावकर आप नहीं हो तो आप इस तरीके से रुख सकते हो 15 से कि रगा तो स्टोब बाच और 15 से की तरीके से करें जैसे मैं रगा तो जोब चार सेकन होगे तो भाई रेगुलर एक्साइज करोगा खुदी मजान लगेगा आपको मैं कहा रहा हूं कि खुदी आप जैसे आप उठोगे न सुभे के टाइम के साम के टाइम जब आपको टाइम मिलता है वरकाउट करो ठोड़ो मत बस संडे ओ मंड़ो कुछ भी ओ करो वरकाउट इसका र सब्सक्राइब करना यह लूज हो जागा मदलब कमार एक्सम सेप माई जाएगी आपकी जैसे मैंने राइट साइट से करा उसके बाद आपको लेफ्ट से भी ऐसे करना फंदर सेकंड जितने भी आप कर सकतो स्टार्टिंग में देखो सुरू मत इक्कत होगी कोई बात नही तो लेफ्ट से वागे हैसा हो इस तरीके से अ इस तो बाद तो बाई रिजलेट को बताओगे जब करोगे एक्साइट देरे देरें एक दब तो कोई इस टार नमनता थोड़ टैम लगेगा अब मेरे याप समेशा रेगोरी सीधी रहता है मैं पर्मेरेंट तो रॉनिंग करता हूं और उसके बाद थोड़ी बहुत एक्सर जरू करता हूं ज्यादा नहीं मुस्कित आप आद गंटे भी करोगे हैं कि आप इस तरीके बाद अब बाद नई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना सबको राम राम जयाहिन भाई पर ऐसे आप समझेंगा तो खतर नहां दो कि कैसे लगी वीडियो